पिछले दिनों महाभारत में भीष्म का किरदार निभाने वाले mukesh khanna ने the Kapil Sharma show को वाहियात बताया था। अब महाभारत में ही युधिष्ठिर का किरदार निभाने वाले गजेंद्र चौहान ने द कपिल शर्मा का पक्ष लेते हुए mukesh khanna को जवाब दिया है। एक्टर गजेंद्र चौहान ने कहा, क्योंकि मुकेश हमारे इस रीयूनियन का हिस्सा नहीं बन पाए इसलिए वो बुरा फील कर रहे हैं। मुझे लगता है कि मुकेश जी को अंगूर खाने को नहीं मिले इसलिए वो अंगूर को खट्टा बता रहे हैं। ये देश का नंबर वन शो है, करोड़ों लोग इस शो को देखते हैं और मुकेश जी इसे वाहियात बताते हैं। आगे उन्होंने कहा कि मुकेश जी ने कहा कि इस शो में लड़के लड़कियों के कपड़े पहनते हैं, शायद वो भूल गए हैं कि इवन महाभारत में अर्जुन ने लड़कियों के कपड़े पहने थे, तो क्या उन्होंने महाभारत सीरियल छोड़ा? इस हिसाब से तो उन्हें वो सीरियल भी नहीं करना चाहिए था। मैं मुकेश जी के इस बयान को पूरी तरह से गलत मानता हूं। दरअसल mukesh khanna ने सोशल मीडिया द्वारा इस शो में ना जाने का जो कारण बताया था वो बहुत शॉकिंग था। उन्होंने इसे एक वाहियात शो बताया था जहां सब बेमतलब के हंसते रहते हैं, जहां लड़के लड़कियों के कपड़े पहनकर घटिया डबल मीनिंग बातें करते हैं, जहां एक जज कुर्सी पर बैठकर बेमतलब का हंसता रहता है। पहले ये काम सिद्धू भाई करते थे और अब ये काम अर्चना बहन करती है। उन्होंने रामायण के एक्टर अरुण गोविल, जिन्होंने राम का किरदार निभाया था, उन पर टिप्पणी करने को लेकर भी कपिल शर्मा की निंदा की है। जब कपिल शर्मा ने एक जोक के तौर पर बोला कि यदि अरुण गोविल किसी बीच पर नहा रहे हों और कोई उन्हें देख ले तो बोलेगा वाह, राम जी भी वी I P की चड्डी पहनते हैं। ये बात मुकेश जी को बुरी लगी थी और कहा था कि जिसे दुनिया राम जी के स्वरूप में देखती है उसके लिए कपिल इस तरह का भद्दा मजाक कैसे कर सकते हैं। इस मामले में उन्होंने अरुण गोविल को भी इसका जवाब ना देने के लिए गलत बताया था। उन्होंने कहा कि अगर मैं वहां होता तो कपिल को जवाब दे देता। इससे पहले mukesh khanna ने बताया था कि गुफी पेंटल, जिन्होंने महाभारत में शकुनी मामा का किरदार निभाया था, उन्होंने मुझे इस शो पर चलने के लिए बोला था, लेकिन मैंने मना कर दिया। गुफी पेंटल ने कहा कि रामायण के कैरेक्टर्स को इस शो पर बुलाया गया है, अब हमारी बारी है, लेकिन उन्होंने जाने से मना कर दिया। इस बात पर भी गजेंद्र चौहान ने कहा, गुफी पेंटल इस शो के कास्टिंग डायरेक्टर नहीं है जो लोगों को इनवाइट करे। गुफी पेंटल ने भी कहा, हालांकि चैनल ने उन्हें इनवाइट किया था, लेकिन उन्होंने कहा यह गलत शो है और उन्होंने आने से मना कर दिया। गजेंद्र चौहान ने एक तरह से महाभारत में अर्जुन के स्त्री वेशभूषा पहनने को लेकर कहीं न कहीं महाभारत सीरियल को the Kapil Sharma show से तुलना करके बताया है। हालांकि महाभारत एक वर्षों पुरानी कथा है, उसमें जो घटित हुआ था वही सीरियल में दिखाना था और कपिल शर्मा शो की स्क्रिप्ट रोज बनाई जाती है। अब ये आप तय कीजिए कि गजेंद्र चौहान का महाभारत और the Kapil Sharma show को आपस में कंपेयर करना कितना सही है और कितना गलत। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।